नमस्कार आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तो आज के वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि साल 2024 में बिल्डिंग मैटेरियल का क्या रेट चल रहा है तो चलिए एक एक करके फुली इंफोमेशन आपसे सेयर करते हैं कि साल 2024 में बिल्डिंग मैटेरियल के पुद्धिय सामान का रेट चल रहा है तो सबसे पहले एक हम सीमेंट की बात करें तो आपको मार्केट में एक वाटर-प्रूप सीमेंट होता है और एक नॉर्मल सीमेंट होता है तो जो नॉर्मल सीमेंट है वो आपको 390 रूपय का मिल जाएगा निक्ष्ट एधिम वाटर प्रूप सीमेंट की बात करें यान कि आपने देखा होगा कि वेदर सील्ट और इसके साथ साथ AAC गोल्ड यह सब जो सीमेंट आते हैं यह वाटर प्रूप सीमेंट की स्टेणी में आते हैं और इसके अधिम प्राइस की बात करें तो यह 430 रूपय का एक बैग मिल रहा है और कहीं कहीं पर 410 रूपय से भी श्टार्ट है बर जादतार रेट 430 रूपय ही है आपके एरिये में क्या rate है comment box में comment करके जरूद से जरूर बताईएगा नकश्टी धिम send यानि की rate की बात करें तो हमारे एरिये में rate का जो rate है यानि की send का जो rate है ऊच्श्टी एट रूपय पर क्यूबिक फिट के हिसाबसे मिल रहा है नक्स्टी दिम एग्रिगेट यानि कि Gitti की बात करें तो हमारे एरिये में गिटटी का जो रेट है वो 72 रूपय यानि कि 72 रूपय पर क्योई भी फिट के हिसाब से मिल रही है आपके एरिये में क्या रेट है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर से जरूर बताइए नक्षची दिम पुट्टी की बात करें तो आप देख सकते हैं कि मार्केट में कुछ इस तरीके से पुट्टी का बैग आता है इसका वेट 40 किलो ग्राम यानि कि 40 किलो ग्राम होता है और यदि हम इसके प्राइस की बात करें तो 850 रूपे का एक बैग मिल रहा है यानि कि ये जो बैग है 40 किलो वाला ये 850 रूपे का एक बोरी हमें मिल रहा है नक्षची दिम वाइट सीवेंट की बात करें तो आप देख सकते हैं कि मार्केट में कुछ इस तरीके से वाइट सीमेंट आता है और यदि हम इसके प्राइस की बात करें तो ये हमें 1000 रूपे से लेकर 1050 रूपे तक का एक बोरी मिल रहा है जिससे मार्केट में बहुत सरी कमपनियां होती है तो जो पुरानी कमपनियां है उनका जो रेट है तो ये में क्या रेट है कमेंट वॉक्स में कमेंड करके जरूर से जरूर बताइएगा नंकशची जिदिनी की इंट की बात करें तो हमारे एरिये में एंट का जो रेट है उसाज़े साथ रूपे पर पीस के हिसाब से बिल रहा है next thing you fly ass brick की बात करें तो fly ass brick का जू rate है वो लगभग 7 रूपे पर पीस के हईसाब से मिल ला है कहीं कई पर 8 रूपे भी ले रहे हैं बट जादा तर जो rate है वो 7 रूपे पर पीस के हिसाब से fly ass brick मिल रही है next thing you payur block की बात करें तो आप देख सकते हैं कि कुछ इस तरीके सिफर्स बनाने के लिए पेवर ब्लॉक आता है इसका rate हमारे area में 15 रूपे पर पीस से लेकर 18 रूपे पर पीस के हिसाब से चल रहा है यानि कि 15 रूपे का एक पीस या फिर 18 रूपे का एक पीस मिल रहा है बड़ ज्यादा तर जो रेट है वो 15 रूपे पर पीस है कुछ advanced टाइप के जो फेवर ब्लॉक होते हैं उनका rate 18 रूपे पर पीस के हिसाब से मिल रहा है निखे यह मैं टाइप करें तो मáriaर्केट में आप देख सकते हैं कि कुछ इस तरीके से कई पर कार की टाइप विससी मिल रही है निक्ष्ट आप देख सकते हैं कि कुछ इस तरीके से मार्केट में जो बड़ी टाइल्स आती है इसका जो साइज है ये दो फिट बाई दो फिट की होती है और ये दिम इसके प्राइस की बात करें तो ये हमें 500 से लेकर 700 रूपे पर पेटी के हिसाब से मिल रही है तो ये जो 500 रूपे वाली पेटी है इसमें टोटल चार टाइल्स हैं और एक टाइल्स का जो साइज है वो दो फिट बाई दो फिट है नक्ष्ट इदिम ग्रेनाइट की बात करें तो आप देख सकने की मार्केट में कुछ इस तरीके से ग्रेनाइट आती है और इधिम ग्रेनाइट के प्राइस की बात करें तो भाई साब ग्रेनाइट का जो रेट है हमारे एरिये में 120 रूपे पर स्क्वाइर फिट से लेकर 120 रूपे पर स्क्वाइर फिट से लेकर 150 रूपे पर स्क्वाइर फिट के हिसाब से मिल रहा है बढ़ जादा तर जो टाइल से हैं वो हमारे एरिये में 120 रूप है पर स्क्वार फिट के हिसाब से मिल रही है तो लगबग हमने प्रतेक मैटेरियल का रेट आप से सेर कर दिया अभी के लिए अपने ममी पापा का अपने से motivations इसी भाव के साथ आप सभी से बिरा लेते हैं धन्यवाद